नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम effect of armature reaction on EMF of alternator के बारे में बात करेंगे। बच्चों, armature reaction क्या होता है ये हमने पढ़ लिया, लेकिन यहाँ armature reaction का जनरेटर से जो जनरेटेड वोल्टेज है, emf है, उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है। यहाँ क्रॉस मैग्नेटाइजिंग, डीमैग्नेटाइजिंग का मतलब है यहाँ इम्पैक्ट वो क्या डालेगा। तो आइए एक एक करके हम समझते हैं। इससे पहले कुछ नोमेनक्लेचर हम ले लेते हैं। नोमेनक्लेचर में आप फटाफट याद रखिएगा, ये सिंबॉलिक नोमेनक्लेचर है बच्चों, अलग अलग बुक में अलग अलग लिखा रहता है। जैसे मैंने यहाँ एज्यूम कर लिया E naught है EMF induced per phase by the main field flux at no load. यहाँ मेन फील्ड फ्लक्स का मतलब है हम फील्ड वाइंडिंग की बात कर रहे हैं, और आर्मेचर फील्ड का मतलब है हम आर्मेचर वाइंडिंग के फ्लक्स यानी आर्मेचर वाइंडिंग की बात कर रहे हैं। तो बच्चों, नो लोड कंडीशन में जब हमने कोई लोड नहीं लगाया, आप जानते हैं उस कंडीशन में जो फ्लक्स फील्ड यानी फ्लक्स इंड्यूस्ड होगा वही कहलाएगा मेन फील्ड फ्लक्स, और वही बराबर होता है E naught के। E naught highest value है, याद रखिएगा, कहीं कहीं उसको EF से भी रिप्रेजेंट करते हैं। बच्चों अगला सिंबल है EA। EA induced EMF per phase by the armature flux के बारे में बात कर रहा है, यानी आर्मेचर कितना फ्लक्स इंड्यूस्ड कर रहा है, कितना EMF induced कर रहा है आर्मेचर फील्ड, उसके बारे में बात कर रहा है यहाँ पे EA। जो E है कैपिटल E, ये net induced EMF per phase है। नेट का मतलब है ये रिजल्टेंट होगा E naught और EA का, मींस रिजल्टेंट होगा मेन फील्ड फ्लक्स और आर्मेचर फील्ड फ्लक्स का। इसीलिए E equal to E naught plus EA, यानी वेक्टर सम लिया है मैंने, रिजल्टेंट फील्ड यानी resultant induced EMF is equal to the vector sum of यानी resultant sum of no load EMF और आर्मेचर फील्ड EMF। आइए बच्चों अलग अलग कंडीशंस में हम लेके चलते हैं। सबसे पहले हम फर्स्ट कंडीशन की बात करते हैं। फर्स्ट कंडीशन के लिए मैंने यहाँ पे आपके लिए फिगर 1 रिप्रेजेंट किया है। ये फिगर 1 में आप बच्चों देख पा रहे होंगे कि कैसे नो लोड कंडीशन में, यानी जब कोई लोड नहीं है उस कंडीशन में इस फेजर डायग्राम में हम एनालाइज करेंगे कि जो नो लोड करंट फ्लो होगा वो आर्मेचर के थ्रू फ्लो होगा, क्योंकि लोड हमने नहीं लगाया तो स्वाभाविक है आर्मेचर में कोई करंट इंड्यूस नहीं होगा, और वो जो स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट है वो बहुत लिस्ट वैल्यू है एक्साइटेशन के लिए, आप जानते हैं। तो यहाँ मैं बोल सकता हूँ कि जो आर्मेचर फील्ड होगा उसकी जो इम्पैक्ट होगी वो जीरो होगी, क्योंकि आर्मेचर के अंदर सिर्फ नो लोड करंट है, उससे आर्मेचर के अंदर कोई फील्ड नहीं बनेगी और उसका इम्पैक्ट कोई नहीं पड़ने वाला है आपके मेन फील्ड के MMF पे, मेन फील्ड के इंड्यूस्ड EMF पे। इसीलिए इन दोनों के बीच में जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है यानी मेन फील्ड को मैंने FM से रिप्रेजेंट किया या फिर मेन फील्ड फ्लक्स को phi m से रिप्रेजेंट किया, तो जो इंड्यूस्ड होगा, जो EMF induced होगा, इनके बीच में 90 डिग्री का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, आप यहाँ पे आसानी से देख पा रहे होंगे। तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ जो रिजल्टेंट होगा यानी E जो होगा वो सिर्फ E not के बराबर होगा, क्योंकि यहाँ पे EAR की वैल्यू कितनी है, because EA या EAR में बोल सकता हूँ कि वैल्यू कितनी है, 0 है। याद रखिएगा, मैं चाहूँ तो सिर्फ इसकी मैग्नीट्यूड भी यहाँ रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। अब आइए बच्चों हम अगले केस में आते हैं। अगले केस में इन सब यूनिटी पावर फैक्टर की बात करते हैं। बच्चों ध्यान दीजिएगा, जब प्योर नॉन इंडक्टिव लोड होता है, नॉन इंडक्टिव का मतलब है resistive load, pure resistive load, उस कंडीशन में जो आर्मेचर करंट फ्लो होगा थ्रू the conductor कहीं ना कहीं वोल्टेज के साथ फेज, सेम फेज में होता है, एक ही फेज में दोनों के दोनों चलते हैं। तो इस डायग्राम यानी फिगर 2 में मैं जो फेजर डायग्राम बनाने वाला हूं बच्चों, वो फेजर डायग्राम में नॉर्मली इसी कंडीशन के लिए ड्रॉ कर रहा हूं। यानी ये वो कंडीशन है जिसमें मैं बोल पा रहा हूं कि नॉन इंडक्टिव लोड है, रेसिस्टिव लोड है, जिसमें आपके मेन फील्ड फ्लक्स और जो नो लोड EMF है, इन दोनों के बीच में जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है वो कहीं ना कहीं 90 डिग्री है बच्चों। साथ में इसके आर्मेचर फ्लक्स की वैल्यू इस नो लोड यानी नो लोड फ्लक्स के फेज में होगी, करंट की वैल्यू भी इसी फेज में होगी, इसीलिए मैंने ड्रॉ कर दिया। तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट आएगा, क्योंकि आर्मेचर फ्लक्स ये है और आर्मेचर EMF ये है, नो लोड EMF E है, तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट आएगा that is called E। इन दोनों का रिजल्टेंट मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया। मीन्स मैं यहाँ लिख सकता हूँ जो E होगा, रिजल्टेंट EMF होगा, वो इन दोनों का वेक्टर सम होगा, E not का साथ में EA का, यानी आर्मेचर फ्लक्स और नो लोड फ्लक्स या मेन फील्ड फ्लक्स का वेक्टर सम होगा। अब आइए बच्चों हम तीसरे कंडीशन की बात करते हैं, that is called pure inductive. यानी जो फिगर 3 है बच्चों, ये फिगर 3 प्योर इंडक्टिव लोड के लिए है। ध्यान दीजिएगा, ये प्योर इंडक्टिव के लिए था, ये कंडीशन जो था ये नॉन इंडक्टिव के लिए था, नॉन इंडक्टिव का फेजर डायग्राम था। तो जो प्योर और ये नो लोड कंडीशन का था, मैं इसको भी मेंशन कर देता हूं बच्चों, ये नो लोड कंडीशन का था। तो ये जो प्योर इंडक्टिव कंडीशन का जो फेजर डायग्राम बनेगा, इस प्योर इंडक्टिव कंडीशन में ये हमारा मेन फील्ड फ्लक्स है, phi m है। अब ये करंट I है, चूंकि इंडक्टिव है तो स्वाभाविक है करंट और वोल्टेज में करंट जो है वो वोल्टेज से, नो लोड वोल्टेज से, नो लोड EMF से 90 डिग्री लैग करेगा। तो यहाँ मैं करंट दिखा रहा हूँ which is lagging by 90 degree. ये आर्मेचर का फ्लक्स होगा, that is phi, मैं फाई ए लिख देता हूँ, फाई ए या फाई ए आर कहीं लिखा हो, दोनों का मतलब यही है। और ये आर्मेचर का emf हो गया, that is EA। अब आप मुझे बताएंगे जो रिजल्टेंट emf होगा वो क्या होगा, ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तो रिजल्टेंट emf होगा इन दोनों का सम होगा, तो इतनी वैल्यू यहाँ से माइनस कर लीजिए तो जो रिमेनिंग बचेगा that will be E, यानी E not इन दोनों का वेक्टर सम है, चूंकि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है इसलिए मैंने माइनस कर दिया E not minus का EA। तो बच्चों इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि कैसे प्योर इंडक्टिव लोड में, इंडक्टिव लोड कंडीशन में जीरो लैगिंग पावर फैक्टर में, प्योर इंडक्टिव मतलब zero lagging power factor condition में इसका इम्पैक्ट कैसे ये अपना इम्पैक्ट दिखा रहा है, और वो है डीमैग्नेटाइजिंग का। बच्चों सिमिलरली बच्चों प्योर कैपेसिटिव लोड का भी हम emf पे इम्पैक्ट देख पा रहे हैं। यहाँ पे मैं फिगर 4 ले रहा हूँ और ये प्योर कैपेसिटिव है। प्योर कैपेसिटिव का मतलब है बच्चों ये जीरो लीडिंग पावर फैक्टर होगा। ध्यान दीजिएगा, pure capacitive zero leading power factor को रिप्रेजेंट करता है। तो pure capacitive zero leading power factor का फेजर वेक्टर सम आप फेजर डायग्राम बना सकते हैं। आपको पता है करंट यहाँ लीड करता है वोल्टेज से, कितना डिग्री लीड करता है, तो 90 डिग्री लीड करता है। तो यहाँ मैं E not की वैल्यू ले लेता हूँ। सिमिलरली जो मेरा आर्मेचर का फ्लक्स होगा वो भी मैंने ले लिया, that is armature flux, और ये आर्मेचर का emf होगा। अब आप मुझे बताएंगे जो रिजल्टेंट emf होगा यानी E की वैल्यू वो क्या होगी, तो E की वैल्यू इन दोनों के सम होगी, यानी E naught plus EA, और इन दोनों के सम में मैग्नीट्यूड बढ़ जाएगा तो that will be resultant value of flux, यानी E की ये वैल्यू होगी। तो इस तरीके से आप यहाँ देख पाए बच्चों कि ओवरऑल अगर मैं एनालाइज करूँ तो कैसे नो लोड कंडीशन में जो E not की वैल्यू थी आर्मेचर के फ्लक्स की वजह से, आर्मेचर के MMF की वजह से, जो आर्मेचर का इंड्यूस्ड emf था वो अलग अलग कंडीशंस पे जो ओवरऑल emf है, इंड्यूस्ड emf है, उस पर इम्पैक्ट डाल रहा है। नो लोड कंडीशन में जो रिजल्टेंट emf है वो आपके नो लोड emf यानी मेन फील्ड emf के बराबर है। आपके नॉन इंडक्टिव लोड यानी रेसिस्टिव लोड में इन दोनों का वेक्टर सम हमने ले लिया, रिजल्टेंट सम ले लिया। प्योर इंडक्टिव लोड में हम देख पा रहे हैं कैसे ये अपना ओवरऑल इम्पैक्ट डीमैग्नेटाइजिंग दिखा रहा है, डिक्रीज कर रहा है, और कैपेसिटिव में मैग्नेटाइजिंग इम्पैक्ट शो कर रहा है। That's all about this video. Thank you so much.